Prawn culture. मछलियों के पालन के अतिरिक्त आजकल झींगा या प्रॉन का संवर्धन भी आर्थिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण है और ये व्यापारिक रूप भी ले चुका है। झींगा संवर्धन या Prawn culture को हम प्रॉन फिशरी के नाम से भी जानते हैं। प्रॉन है, इसको स्वच्छ व समुद्री जल दोनों में ही पाया जाता है। इसका दोनों जगह ही पालन किया जा सकता है, संवर्धन किया जा सकता है। यह मानव के लिए उच्च पोषणीय गुणवत्ता वाला आहार होता है। प्रॉन की अगर हम बात करें, इसकी संरचना देखें कि प्रॉन किस तरीके का होता है तो यहाँ पे इसको डायग्राम में दिखाया गया है। प्रॉन का जो सिरोवक्स भाग है, सिफेलोथोरेक्स जो भाग है, सिफेलोथोरेक्स भाग है, ये एक ढाल रूपी कड़े कैरापस के द्वारा ढका रहता है और जिसका अग्रभाग है, जो अग्रभाग है, इस पे एक नुकीली और आरी रूपी एक प्रोथ या रोस्टम पाई जाती है। हम देख सकते हैं ये आरी रूपी क्या पाई जाती है, प्रोथ और रोस्टम पाई जाती है। इसके अलावा इसके शीर्ष भाग पर हम देखेंगे एंटीन्यूल, एंटीना, मैंडिबल, मैक्सिलरी ये पूर्ण रूप से विकसित होती हैं। शीर्ष के पृष्ठ पार्श्व में एक जोड़ी बड़े क्या पाए जाते हैं, कंपाउंड आइज पाई जाती है, संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं जो कि गतिशील वरंतु पे लगे हुए होते हैं। जो फर्स्ट हम देखेंगे कि पहले तीन पक्षीय उपांग, उपांगों के जो आधार होते हैं उन आधार भागों पर क्या पाए जाते हैं, गिल्स लगे हुए रहते हैं। इसके अलावा हम देखेंगे कि ये जो इसका जो थोरेसिक भाग है इसके ऊपर क्या पाई जाती हैं, वॉकिंग लेग पाई जाती हैं। और इसके अलावा इसमें छह जोड़ी क्या पाई जाती हैं, एब्डोमेन के ऊपर छह जोड़ी उदरी उपांग भी पाए जाते हैं, जिनमें से पहले पांच जो होते हैं इन्हें प्लियोपोडा बोला जाता है और लास्ट जो अंतिम होता है इसे यूरोपोड कहा जाता है। और यूरोपोड है एक नुकीले टेल्सन द्वारा ढका रहता है। हम देख सकते हैं कि यूरोपोड किससे ढका हुआ है, टेल्सन के द्वारा ढका हुआ है। तो ये एक जो सामान्य जो प्रोन होता है उसकी ये संरचना होती है। हम देखेंगे कि झींग झींगा प्रोन है, इसमें जो डेवलपमेंट है वो इनडायरेक्ट होता है। इसमें कई अवस्थाएँ पाई जाती हैं। एग से नोप्लियस निकलता है, इसके बाद में इसमें कई कायांतरण होते हैं और कई लार्वा अवस्थाएं पाई जाती हैं, जैसे मेटा नोप्लियस, प्रोटोजोया, जोया, माइसिस से होते हुए ये वयस्क अवस्था के अंदर परिवर्तित होता है।
प्रोन की खाद्य गुणवत्ता व जल स्रोत के प्रकार के अनुरूप इनको पकड़ने का अध्ययन निम्न रूपों में किया जा सकता है। फ्रेश वाटर फिशरी, स्वच्छ जलीय फिशरी। स्वच्छ जलीय स्रोत जैसे नदी, झीलों व तालाबों में प्रो, तालाबों से प्रोनों को पकड़ा जाता है। सेकंड है मरीन फिशरी, समुद्री फिशरी। सामान्यतः प्रॉन उथले एवं तुलनात्मक रूप से गर्म समुद्री जलों में अधिकता से पाए जाते हैं। समुद्री झींगा या समुद्री फिशरी का कार्य उथले क्षेत्रों में लगभग 40 मीटर की गहराई तक ही सीमित रहता है। भारतीय महासागर के तटीय प्रदेशों में पकड़े गए प्रॉन हैं ये पेनेडी कुल के सदस्य होते हैं। नेक्स्ट है fishery in saline water. Bharat के मालाबार तट, चिल्का झील, गंगा, ब्रह्मपुत्रा के जो एस्चुर एस्चुरियन जो एरिया होते हैं, केरल के जो तटीय प्रदेश हैं, कोस्टल एरिया ऑफ केरल, इन स्थानों पर लवणीय जल स्रोतों में प्रॉन पकड़े जाते हैं। इसके अलावा उथले जलीय स्रोतों में फिशरी मानसून के आगमन पर जून से अगस्त माह में मालाबार तट के जो उथले जल में जाल डालकर मछुए आसानी से प्रॉनों को क्या करते हैं, पकड़ते हैं। औद्योगिक रूप से वे प्रॉन जो आकार व वजन में बड़े होते हैं और हष्ट-पुष्ट होते हैं तथा जो इन्हें जो आसानी से उपलब्ध होते हैं और जिनका संवर्धन आसानी से किया जाता है, सामान्यतः उनको ही पकड़ा जाता है। यहाँ हम देख सकते हैं, हमें डायग्राम में कुछ प्रॉन की स्पीशीज दिखाई गई हैं जो कि औद्योगिक रूप से उत्तम होती हैं, जैसे Metapenaeus monoceros, Metapenaeus affinis, Metapenaeus dobsoni और इसके अलावा पेनियस इंडिकस, पेनियस मोनोडोना और ये पैरापे पैरापेनियोप्सिस स्टाइलिफेरा। ये कुछ प्रजातियाँ हैं जो कि प्रॉन संवर्धन के लिए क्या मानी जाती हैं, उपयुक्त मानी जाती हैं। इसके अलावा हम देखेंगे कि भारत में बहुत सारी और भी प्रजातियाँ पाई जाती हैं जो कि Prawn culture के लिए काम में आती हैं, Prawn culture के लिए काम में ली जाती हैं, जैसे पेलिमोन स्टाइ स्टाइलिफेरा, पेलिमोन फ्लुमिनोकोला, Macrobrachium mirabilis, Macrobrachium idaei, Macrobrachium carcinus and Macrobrachium malcolmsonii. ये सभी प्रजातियाँ क्या हैं, भारतवर्ष में इनको पाला, भारतवर्ष में इनको कल्चर के लिए काम में लिया जाता है। नेक्स्ट है, हम देखेंगे कि जो Prawn culture है, Prawn culture की हम बात कर रहे हैं, प्रॉन संवर्धन की बात। प्रॉन संवर्धन दोनों ही प्रकार के जल में किया जाता है, स्वच्छ जल में और दूसरा हम देखेंगे समुद्री जल के अंदर, दोनों में ही प्रॉन का संवर्धन किया जाता है। सबसे पहले हम देख लेते हैं culture of fresh water prawn, स्वच्छ जलीय प्रॉन का संवर्धन। इस प्रकार के संवर्धन हेतु तो बड़े आकार के मैक्रोब्रेकियम रोसेनबर्जी प्रॉन पकड़े जाते हैं, जो कि सामान्यतः स्वच्छ जलीय स्रोतों में आसानी से मिल जाते हैं और इनके संवर्धन के लिए इनको संवर्धन इसका निम्न प्रकार से किया जाता है। नदी व तालाबों से पकड़े गए प्रॉन को कृत्रिम वायु के प्रवाह से युक्त टैंकों में स्थानांतरित किया जाता है। यह कार्य ऑक्सीजन युक्त प्लास्टिक के बैग द्वारा किया जाता है। एक्वेरियम में एक नर व मादा प्रॉन को रखा जाता है। इनमें प्रजनन की क्रिया संपन्न होती है, जिससे तथा मादा जो फीमेल होती है उसके द्वारा अंडे देने प्रारंभ कर दिए जाते हैं। कई बार बड़े आकार के जो टैंक होते हैं या बड़े आकार के जो एक्वेरियम होते हैं, उनके प्रयोग करने पर यहाँ पे प्रॉन के 10 से 25 जोड़े भी रखे जा सकते हैं। जो एग होते हैं उनके उचित परिवर्धन के लिए स्वच्छ जल में कुछ समुद्री जल भी मिला दिया जाता है और जो एग हैं इनका विकास होता है और इनके विकास डेवलपमेंट जो कि इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, कई लार्वल प्रावस्थाएँ से होते हुए ये गुजरता है। कई लार्वल प्रावस्थाएँ इसमें उत्पन्न होती हैं, जिन्हें तुरंत सीमेंट से निर्मित टैंकों के अंदर स्थानांतरित कर दिया जाता है कि एग से जैसे ही लार्वा अवस्था बनती है तो इन्हें किसमें स्थानांतरित कर दिया जाता है, सीमेंट से बने हुए टैंकों में स्थानांतरित कर दिया जाता है। यहाँ पर जल का तापक्रम लगभग 24 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस, पीएच है ये 7 से 8 के बीच में रखी जाती है और इन टैंकों को छाया के अंदर रखा जाता है।
लार्वों, जो लार्वा होते हैं उनको उबले अंडों व मछली के जो एग होते हैं को भोजन के रूप में दिया जाता है। इन्हें अब दो बार निर्मोचन की इनमें दो बार निर्मोचन की क्रिया संपन्न होती है। दो से तीन दिनों से लेकर के मेटामॉर्फोसिस तक इन्हें ऐसा भोजन कराया जाता है। इसके बाद में इन्हें स्वच्छ जलीय टैंकों में रखा जाता है ताकि ये इस जलवायु के लिए क्या हो जाए, अभ्यस्त हो जाए। प्रोन के उचित वृद्धि हेतु इनके जो आवास स्थान होता है वहाँ पे गाय के गोबर के साथ चूना, जिसे हम लाइम बोलते हैं, मिलाकर डाला जाता है। जल में हल्की मात्रा में धाराएँ प्रवाहित कराई जाती हैं तथा भोजन हेतु कीट, मछलियों के छोटे टुकड़े, केचुए, कुछ दाल व चावल आदि का प्रयोग किया जाता है। छः महीनों के भीतर ही प्रोन की लंबाई लगभग ट्वेंटी सेंटीमीटर हो जाती है। ये बीस सेंटीमीटर लंबे हो जाते हैं और वज़न इनका सौ ग्राम तक बढ़ जाता है। स्वच्छ जल के अंदर इस प्रकार से प्रतिवर्ष प्रोन की दो फसलें प्राप्त की जा सकती हैं। नेक्स्ट है culture of marine water prawn, समुद्री जल में प्रॉन संवर्धन। समुद्री जल में प्रॉन के संवर्धन अनेकों कारकों प्रवर्धन के लिए संवर्धन के लिए अनेकों अनेकों जो कारक होते हैं उनको प्रयोग में लाया जाता है, जिनमें से हम मुख्यतः देख सकते हैं कि समुद्री प्रॉन को उचित संवर्धन है ये मार्सी लैंड टाइडल लोकेशन में किया जाता है। तट के बहुत निकट वाले स्थानों पर संवर्धन के लिए अनुकूल नहीं होता है। संवर्धन स्थलों पर मिट्टी का पीएच 6.5 से 7.5 होना चाहिए। वह इसमें चिकनी मिट्टी जिसे हम क्ले बोलते हैं इसकी मात्रा अधिक होनी चाहिए, क्योंकि क्ले है ये समुद्री जल से पोटेशियम व कैल्शियम को सोख करके खनिजों की मात्रा में वृद्धि करती है। प्रॉन के संवर्धन हेतु टैंक में जल की उपयुक्त मात्रा सदैव उपस्थित रहनी चाहिए। जल की मात्रा की कमी होने पर इसकी आपूर्ति तुरंत समुद्री जल से की जानी चाहिए। जल में घुली हुई ऑक्सीजन व खाद्य सामग्री की प्रचुरता होनी चाहिए तथा इसमें एच टू एस युक्त अशुद्धता नहीं होनी चाहिए। आईसीएमआर जो भारत में एक रिसर्च संस्था है, Indian Council of Medical Research ने प्रॉन संवर्धन हेतु लैंड टू लेबोरेटरी एक प्रोग्राम प्रारंभ किया और स्थल से प्रयोगशाला एक का प्रोग्राम, कार्यक्रम एक प्रारंभ किया। इसके अंतर्गत जो चावल की खेती करने वाले जो किसान होते हैं, उनको प्रोन के जो है एग होते हैं, वो वितरित किए गए ताकि ये चावल के खेतों, चावल के साथ साथ पैडी फ़ील्ड में इन्हें विकसित कर सकें। समुद्र के किनारे जब किसान अपने खेतों से चावल की फ़सल काट लेते हैं, उसके तुरंत उपरांत ही प्रोन संवर्धन यहाँ पे प्रारंभ कर दिया जाता है। और केरल के कुछ भागों में इस प्रकार से प्रोन संवर्धन किया गया है, पैडी फ़ील्ड कल्चर किया गया है। और इस विधि में लगभग 200 से 300 किलोग्राम प्रति एकड़ प्रोन प्राप्त हो जाते हैं। इस विधि में संवर्धन करने के लिए किसान अपने खेतों के चारों ओर ऊँचे बंद बनाकर उसमें जलद्वार स्थापित करते हैं। समुद्र में ज्वार के समय इन जल इन जल द्वारों से समुद्री जल प्रोन के लार्वा सहित आकर खेत में प्रवेश कर जाता है और जब ज्वार उतरता है तो उस समय इन जल द्वारों पर बाँस की चटाइयाँ लगाकर इन्हें बंद कर दिया जाता है, जिससे कि अतिरिक्त जल तो समुद्र में उतर जाता है, किंतु जो प्रोन के लार्वा होते हैं वो इसके अंदर, खेती के अंदर रह जाते हैं, खेत में रह जाते हैं और यहाँ पर लार्वा वृद्धि करता है। जब ये बेचने लायक आकार में हो जाते हैं तो खेत में भरे जल को बैग नेट्स, बैग के जो जाल होते हैं उनके द्वारा छाना जाता है और खेत के जल द्वारों को खोल दिया जाता है। इस प्रकार से समुद्री जल, इस प्रकार से जो खेत में जो जल होता है वो समुद्र में चला जाता है और जो प्रोन होते हैं वो बैग में एकत्रित हो जाते हैं। तो इस प्रकार से देखा गया कि ये लैंड टू लेबोरेटरी प्रोग्राम के द्वारा भी क्या किया जाता है, Prawn culture किया जाता है और इसमें अच्छे मात्रा में प्रोन का कल्चर करके प्रोन प्राप्त किए जाते हैं।